एलो प्रेंड में दीपा कुपाध्य है स्वागत करता हूँ आपका आपके अपने यूट्यूब चेनल पे जिसका नाम है टेक्निकल एनलेसिस आप स्टॉक्स तो फेंड आज हम आप पे डिसकस कर रहे हैं पावर फाइनेंस कार्पोरेशन शेरकार टेक्निकल एनलेसिस तो फ यहां पर एक केंडल 30 मिनिट को रिप्रेंट कर रहे हैं यहां पर मैं इसे कर देता हूं यह देखिएगा इसके बाद हम यहां पर क्या देखते हैं नीचे की तरफ 250 रुपए तक स्टॉक ता गिरावट कहां से हुई थी तो आप देख सकते हैं 275 से यहां पर आप देखिए यहां तरक आने का स्टॉक में फिर से गिरावट हुई और यह गिरावट स्टॉक को 255 रुपए पर support प्रोवाइट कर रहे हैं यहां पर सपोर्ट आने का वाज टॉक में स्टॉक में आती है तेजी और यह तेजी स्टॉक को उपर लेकर गई और यह जो red line आपको दिखाई यह दो सो दिनों के exponential moving average की लाइन यहां से stock ने breakout लिया है यह देखिएगा साती अगर देखा जाए तो यह वाली जो range थी यहां पर इससे भी आपको breakout दिखाए देगा यहां पर आप देखेंगे फाइनल स्टॉक उपर की तरफ चला 272 तक विकली चार्ट पर इंडिकेशन तो क्लियर है कि स्टॉक आने वाले 30 मिनिट की कुछ केंडलों में मतलब कहने का दो दिन तक का टाइम भी आपको यहां पर लग सकता है ऐसा नहीं कि अचानक से सब होगा और आपको यहां पर स्टॉ 275 तक एक बर फिर से जाता हुआ मात्र तीन रूपए दो रूपए की तीजियां पर आपको कम से कम देखने को मिलेगी लेकिन इस बात को दिहान रखें यदि 275 का जो लेवल है यह ब्रेक आउट कर जाता है 276 277 के आसपास यदि सस्टेन हो जाता है तो आपको अगला टार 24 दिनों के अगर हम बात करें प्रेट करें तो यहां पर हम देखे 272 पर बाइंग का सोच रहे हैं तो नीचे की तरफ 270 रूपए का आपको स्टॉप प्लास रखना होगा उपर की तरफ जो टार्गेट है वह फर्स्ट टार्गेट तो मैं आपको 275 ही कहूंगा लेकिन यदि 275 ब्रेक करता है तो 280 रूपए तक के टार्गेट आपको बहुत जल्दी यहां पर देखने को मिलने वाले तो यह ता हमारा टेक्निकल व्यू पावर फाइनेस कार्पोरेशन शेर को लेकर करके इसी तरह के और भी वीडियो पाने के लिए चैनल को अभी लाइक शेर और सब सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी न भूले थैंक यू सो मच फर वाचिंग इस वीडियो